दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम News Manthan के साथ मैं Urmilesh. दोस्तों, हमारे एक दक्षिण भारतीय प्रोफेसर मित्र हैं, उन्होंने सुबह सुबह एक कार्टून भेजा मुझे। वहाँ ये डेक्कन क्रॉनिकल का है और उस कार्टून में राहुल गांधी का अपने ढंग का एक चित्र है, उसके पीछे बहुत सारे नेता हैं, यात्रा जैसा लग रहा है और यह भी नहीं है कि पूरी भीड़ उसमें हो, बल्कि ऐसा लगता है कि अलग-अलग ढंग के नेता हैं, यानी अपोजिशन के नेताओं को मुझे लगता है कार्टूनिस्ट दिखाना चाहता है। और कार्टूनिस्ट कहता है कि इस यात्रा के बाद, यानी Bharat Jodo Yatra के बाद, राहुल गांधी को एक और यात्रा करनी पड़ेगी और वो है अपोजिशन के जो लीडरान हैं, अपोजिशन की जो पार्टीज हैं, उनको जोड़ने की यात्रा, यानी Bharat Jodo Yatra के बाद अपोजिशन जोड़ो यात्रा। तो सचमुच कार्टून और कार्टूनिस्ट ने आई मीन इसमें जो यह एक कंटेंट पेश किया है उसको बहुत मजाकिया लहजे में पेश किया है। कार्टून वाकई सुंदर है और मजा मज़ेदार कार्टून है, लेकिन इसमें बहुत गंभीर बात है कि राहुल गांधी एक तरफ शुरू से आखिर तक ये कहते रहे हैं अब तक कि ये उनकी यात्रा जो है नफरत के खिलाफ है, भारत के लोगों को जोड़ने के लिए है। लेकिन सच पूछिए तो इस तरह की कोई भी यात्रा हो, किसी भी राजनेता की यात्रा हो, अलग-अलग कारणों से निकली हैं। भारत में यात्राएं होती रही हैं, ये पहली यात्रा नहीं है, लेकिन बहुत लंबी ये यात्रा है, इसमें कोई दो राय नहीं है और बहुत सक्सेसफुल यात्रा है। 3560 किलोमीटर लंबी, कन्याकुमारी से Kashmir तक, ये कोई साधारण बात नहीं है। और वो भी जाड़े के दिनों में। दक्षिण भारत में जो वक्त गुजरा उसकी बात छोड़ दीजिए, लेकिन बाद में उत्तर भारत में जब यात्रा दाखिल हुई तो भरपूर जाड़ा। और इस समय तो जम्मू Kashmir, कल जब वो अनंतनाग पहुंचे, हालांकि यात्रा के साथ वो नहीं गए, वो अलग चले गए पहले, क्योंकि सिक्योरिटी को लेकर बहुत सारी प्रॉब्लम्स आ गई। लेकिन माइनस सेवन बताया जा रहा था, अब पता नहीं ये, ये सही सूचना है या नहीं, लेकिन माइनस सेवन बहुत होता है। लेकिन उसमें भी लोगों की भीड़ जो है वो कहीं से भी पीछे मुड़ करके देखने की आ, आ, सोच नहीं है, लोग आगे बढ़ने के लिए ही लगातार आ, आ, उतारू हैं। तो मैं समझता हूं कि ये बहुत सक्सेसफुल यात्रा है। लेकिन हमें नहीं भूलना चाहिए दोस्तों कि राहुल गांधी जी की अगर बातें आप सुने प्रेस कॉन्फ्रेंसेज में और बीच-बीच में जो वो टिप्पणियां करते रहते हैं, तो उससे भी साफ उभर कर सामने आता है कि दरअसल इसके पीछे भी राजनीति है और राजनीति के बगैर कोई राजनीतिक नेता क्यों सफर करेगा।
क्यों कष्ट झेलेगा, क्यों यात्रा करेगा? ये सफर में दोनों सफर है, उर्दू हिंदी वाला, हिंदुस्तानी वाला और अंग्रेजी वाला भी। तो ये जो ये जो सफर है, ये जो यात्रा है, ये जो कष्ट है, इसके पीछे निश्चित रूप से एक राजनीतिक सोच है। और वो राजनीतिक सोच अगर नफरत खत्म करने की है, वह भी एक राजनीतिक बात है, इसमें कोई बुराई नहीं है। राजनीति एक अच्छी चीज है, बशर्ते कि वो जनता और समाज के पक्ष की हो। अगर जनता और समाज को बांटने वाली वो राजनीति है तो वह विध्वंसक राजनीति है, उसको खारिज किया जाना चाहिए। इसलिए राहुल गांधी और उनके लोग सकुचाते हैं, शर्माते हैं ये कहने में कि ये पॉलिटिकल यात्रा है। वो कहते हैं कि नहीं नहीं, ये तो यात्रा पॉलिटिकल नहीं है, इसका मकसद हमारा ये है वो है। लेकिन अगर शुद्ध रूप से ये आपकी गैर राजनीतिक यात्रा है तो फिर अपोजिशन के 21 नेताओं को, 21 दलों को न्योता किस बात का? 30 जनवरी को श्रीनगर में समापन के मौके पर देश के 21 दलों को न्योता गया है। और दोस्तों, आज हम बात कर रहे हैं 28 तारीख को, बस एक दिन बाकी है, इसके बाद 30। और अभी तक जो मेरी जानकारी है इस बाबत मैंने कांग्रेस पार्टी के लोगों से बात की, इस बाबत मैंने 21 में कम से कम 13-14 लोगों से बात करी और पता ये चल रहा है कि बहुत सारे जो अपोजिशन के नेता हैं वो इस रैली में नहीं जा रहे हैं। खासकर बिहार, बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार, उसके जो राष्ट्रीय अध्यक्ष जेडीयू के हैं राजीव रंजन सिंह, कोई नहीं जा रहा है। दोस्तों, अगर आपको याद हो, मैंने काफ़ी पहले इस विषय पर एक एपिसोड किया था, उसमें मैंने जेडीयू के नेताओं को बिना नाम लिए कोट किया था और वो अब बाकायदा ऑफिशियली भी, फॉर्मली भी कह रहे हैं कि वो नहीं जा पा रहे हैं। मेघालय और मणिपुर में वगैरह में उनका कार्यक्रम लगा हुआ है। कार्यक्रम तो होता रहता है। बहुत सारे लोग कहते हैं कि आज बड़ा ठंड है Kashmir में, अभी क्या जाना है, लेकिन ये Kashmir की ठंड के कारण कोई न जाए ऐसा नहीं है। नेताओं को ठंड या गर्मी नहीं लगती है, खासकर जब राजनीति का मसला हो, जब जब असल चुनाव से जुड़ा मसला हो। असल में ये जो लोग नहीं जा रहे हैं वो पॉलिटिकल ठंड है, वो राजनीतिक ठंड है। कहीं ना कहीं कांग्रेस पार्टी और इन अपोजिशन पार्टी के बीच में जो रिश्ते हैं वो ठंडाए हुए हैं, उनमें गर्मजोशी नहीं है, आशा और भरोसा नहीं है। तो ये वो कारण है। अब मैं नहीं जानता कि इसके बाद राष्ट्रीय जनता दल क्या करेगा। राष्ट्रीय जनता दल के लोगों से भी मैंने पूछा, क्योंकि बिहार में जेडीयू के वो एलाई हैं, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार, deputy chief minister Tejashwi Yadav. लेकिन जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ तब तक आरजेडी की ओर से ऑफिशियली कुछ घोषित नहीं किया गया था और न तो बताया गया था, लेकिन संकेत जो मिल रहे हैं कि ऐसा लगता है कि शायद वो भी ना जाए, या अगर कांग्रेस पार्टी के वो चूंकि वो पुराने एलाई हैं, बहुत पुराने एलाई, यूपीए में साथ रहे और बहुत भरोसेमंद साथी रहे जेडीयू, अरे आरजेडी, तो ऑल ऑफ सडन अगर चेंज हुआ दिमाग कि भाई ठीक है जेडीयू नहीं जा रहा है जो इस गठबंधन का हिस्सा है, तो हम क्यों रुके, हमको जाना चाहिए, तो ये उनके ऊपर है। लेकिन अभी तक ऑफिशियली कोई डिक्लेरेशन नहीं है कि वो जाएंगे या नहीं जाएंगे आरजेडी के लोग। एक तो ये बात। दूसरी बात कि महाराष्ट्र के बहुत सारे राजनेता इस, इस रैली में जा रहे हैं और वो बहुत महत्वपूर्ण बात है, क्योंकि महाराष्ट्र में जो कांग्रेस के एलाइज हैं, अगर एनसीपी को छोड़ दिया जाए तो वो नए हैं, यानी शिवसेना बिल्कुल नया एलाई है, शिवसेना उद्धव ठाकरे की बात मैं कर रहा हूं, तो वो जा रहे हैं। इसी तरह दक्षिण भारत से भी कुछ लोग जा रहे हैं, लेकिन ज्यादा नहीं। और टीआरएस के साथ जो दक्षिण भारत के लोग हैं वो तो हरगिज नहीं जा रहे हैं, बिल्कुल नहीं जा रहे हैं। इसी तरह से उड़ीसा से नहीं जा रहे हैं, जो बड़ी पार्टी वहां की है, यानी नवीन पटनायक की अगुवाई वाली बीजेडी, वो भी नहीं जा रहे हैं। तो ये जो मसला है इसको हमें सोचना पड़ेगा कि आखिर एक राजनीतिक नेता, एक राजनीतिक दल के बड़े नेता जो सिंबलाइज करते हैं उस पूरी पॉलिटिकल कल्चर को, उस पार्टी की, उनके इनिशिएटिव पर जो ये सब कुछ हो रहा है उसमें सहयोग न करने का जो ये एक तरह का मिजाज अपोजिशन के कई नेताओं में दिखाई दे रहा है। मैं कहना भूल गया कि लेफ्ट पार्टीज के नेता जा रहे हैं, उन्होंने पहले ही ये बात कह दी थी। और अभी जब अभी अभी सूचना हमको मिली है कि राहुल गांधी जो कल आ, आ, अपने अनंतनाग चले गए थे अकेले, काजीकुंड के आगे चूंकि सिक्योरिटी का मामला दिखाई पड़ा था, जैसे ही वो बनिहाल टनल क्रॉस किए, पता चला कि वहाँ से 16 किलोमीटर उनको पैदल चलना है इस ठंड में, और वो बिल्कुल उनको तो ठंड लगती नहीं, उनके पीछे वालों को भले लगे जो जैकेट में है उनको ठंड नहीं लगती, वो चलने के लिए बिल्कुल आगे बढ़ रहे थे। इसी बीच में उनके जो पर्सनल सिक्योरिटी में लगे लोग हैं उन्होंने देखा कि जो पुलिस की पूरी की पूरी बटालियन है या पुलिस बल जो है वो ऑल ऑफ सडन वहाँ नहीं दिखाई पड़ा, ऐसा कहा गया है। लोग पॉलिटिकल लीडर्स कांग्रेस की ये भी कह रहे हैं, ऑफिशियल स्पोक्स पर्सन, कि जो एक रस्सी लगा करके बाहर से चलने वाले लोगों को राहुल गांधी की अपनी टीम या राहुल गांधी से अलग रखा जाता है, वो, वो रस्सी ही गायब थी, ऐसा भी कहा जा रहा है। लेकिन जम्मू Kashmir के पुलिस प्रशासन ने कहा कि हरगिज नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं हुआ, ये उनका अपना फैसला था। बहरहाल हम उसमें नहीं जाएंगे क्योंकि हम पॉलिटिकल बात कर रहे हैं, हम एडमिनिस्ट्रेटिव और सिक्योरिटी इशू को लेकर बात आज नहीं कर रहे हैं। लेकिन अनंतनाग वो एक गाड़ी में चले गए, लेकिन पदयात्री जो हैं, शेष पदयात्री, उन्होंने पूरा 16 किलोमीटर अनंतनाग तक उन्होंने पैदल चलकर पूरा किया और आज फिर से अनंतनाग से वो आगे बढ़े हैं। और जो दिलचस्प जानकारी है कि उमर अब्दुल्ला ने उनको कल हमने देखा कि उसी तरह की टी शर्ट पहने हुए उमर अब्दुल्ला और टोपी लगाए उन्होंने राहुल गांधी को रिसीव किया जैसे ही वो बनिहाल टनल से बाहर आए। और आज जो है उनको रिसीव किया और, और उनकी पदयात्रा में शामिल हुई महबूबा मुफ्ती। और महबूबा मुफ्ती पूर्व मुख्यमंत्री और उनकी बहुत प्रोएक्टिव बेटी, वो भी उस, उस यात्रा में शामिल हुई हैं। तो इससे ये लगता है कि जम्मू Kashmir में वो चाहे I mean Uttar Pradesh Bihar का वो दिल कितना जीते हैं राहुल गांधी, ये तो बाद में पता चलेगा, लेकिन जम्मू Kashmir में उन्होंने सचमुच कश्मीरियों का दिल जीत लिया है। इसमें कोई दो राय नहीं कि दो ध्रुव माने जाने वाले राजनीतिक दल, एक दूसरे के परस्पर विरोधी, उमर अब्दुल्ला और महबूबा मुफ्ती, दोनों राहुल गांधी के अगल बगल। तो ये एक बड़ी बात है। उन्होंने कल रिसीव किया, इन्होंने आज, और उस यात्रा में शामिल हुई। तो एक ये एक पॉजिटिव डेवलपमेंट राहुल गांधी के लिए है कि जिस ज, जिस जम्मू Kashmir की आवाम ने कांग्रेस को खारिज कर रखा था बहुत वर्षों से, काफ़ी वर्षों से अगर देखा जाए तो, केवल गुलाम नबी आज़ाद बीच में मुख्यमंत्री बने थे जब उनका समझौता था और पीडीपी और कांग्रेस का, उस वक्त की बात है। लेकिन हम आपको दोस्तों ये बताना चाहेंगे कि सबसे बड़ी, सबसे बड़ी जो चुनौती राहुल गांधी के लिए है वो ये है कि उन्होंने जो अपार गुडविल हासिल किया है इस पदयात्रा से, अपार एक नया व्यक्तित्वांतरण दिखाई देता है उनका। अगर आपको अंग्रेजी में, हिंदी में कठिन ये शब्द लगे तो मैं ये कहूंगा कि उनकी पूरी शख्सियत में बदलाव दिखाई दे रहा है। इसी को हिंदी में व्यक्तित्वांतरण कहते हैं। तो एक शख्सियत में जो बदलाव दिखाई देता है, एक राहुल गांधी जो अक्सर पार्टी का काम चल रहा होता था, देश की राजनीति में उथल-पुथल हो रही होती थी और संसद का कई बार तो सत्र भी चल रहा होता था, अचानक खबर आती थी कि राहुल गांधी विदेश चले गए हैं। लेकिन वो राहुल गांधी लगातार इतने दिनों से लगे हुए हैं और अब उनका मिजाज, उनका तौर तरीका, उनकी बोलचाल, उनका रहन चाल सब कुछ बदला नजर आ रहा है। तो स्वयं उन्होंने एक बार कहा था पत्रकारों के सवाल के जवाब में कि रा, वो राहुल गांधी अब नहीं है, या डेड, मैंने कुछ इस तरह से बात कर दी, हालाँकि वो शब्द ठीक नहीं था कि वो उस राहुल, वो राहुल गांधी मर गया, कुछ इस तरह की बात कही थी। वो मुझे सही नहीं लगा उनका। हमको लगता है कि कई बार हिंदी के शब्दों को खोजने में राहुल गांधी आई मीन वो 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 अप्रोप्रिएट शब्द नहीं खोज पाते। तो ये जो नए राहुल गांधी, माने राहुल गांधी के मुताबिक जो ये नया राहुल गांधी उभर कर सामने आया है, मुझे लगता है कि अब उनके सामने सबसे बड़ी चुनौती ये है कि ये सब तो हो गया, लेकिन क्या आप जो जमीनी असलियत है इस देश की राजनीति की, क्या उस पर भी आएँगे, टिकेंगे? क्या उन चैलेंजेस को जो आपके सामने मुंह बाए खड़े हैं और वे बड़े राजनीतिक रूप से कठोर चैलेंजेज हैं, क्या आप उनसे जूझने का इल्म और कौशल क्या वो हासिल करेंगे? ये काम, माफ कीजिएगा, ये काम एडवाइजर से नहीं हो सकता, क्योंकि ज्यादातर जो एडवाइजर कांग्रेस पार्टी के मौजूदा हैं वो एकेडमिशियन हैं, एकेडमिशियन और विद्वान हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। कुछ ऐसे लोग भी हैं जो एनजीओ मिजाज के हैं, लेकिन भारत की राजनीति सिर्फ एकेडमिक, अगर एकेडमिक स्तर पर आप बहुत साउंड हैं या आपका दिमाग एनजीओ कृत है, भारत की राजनीति के बड़े चैलेंजेस को आप उसके, उसके तरीके से, उसके पर्सपेक्टिव से आप एड्रेस नहीं कर पाएँगे, जहां आज भारत की राजनीति पहुँची है। बहुत ही ठेठ देशी मुहावरों के साथ और देसी तौर तरीकों के साथ आपको नए फ्रेज खोजने होंगे, नए जनता के बीच में जाने और उसको असलियत बताने के आपका अंदाज बिल्कुल डिफरेंट होना चाहिए। तो राहुल गांधी की सबसे बड़ी जो समस्या आज दिखाई दे रही है वो यही है कि उनके जो सलाहकार हैं वो उनको जिस तरह की सलाह देते हैं उसके आधार पर वो बहुत अच्छी बातें कहते हैं, उनके कहने के अंदाज पर कोई शक नहीं है। अब वो सवालों से बचते नहीं हैं। हमारे जो प्रधानमंत्री हैं वो तो सवाल ही नहीं एड्रेस, माने किसी सवाल का जवाब ही नहीं देते हैं। वो कुछ चुनिंदा लोगों से इंटरव्यू केवल कराते हैं और प्रेस कॉन्फ्रेंस भी आज तक उन्होंने नहीं की, राहुल गांधी लगातार कर रहे हैं। ये सब प्लस पॉइंट उनके हैं। लेकिन उनको राजनीति की बारीकियों पर अपने तय भी सोचना पड़ेगा। अब जैसे उदाहरण के तौर पे एक सवाल जो आज खड़ा है कि आखिर 21 दलों को जो उन्होंने न्योता दिया, उसमें अनेक दल जो अपोजिशन यूनिटी के पक्षधर हैं, आखिर वो भी क्यों नहीं जा रहे हैं?
तो आपको याद होगा, शुरू से ही इस यात्रा में हमने देखा, दो तीन सप्ताह के बाद ये लगातार कांग्रेस के कई नेता लगातार कहने लगे कि कांग्रेस पार्टी के पास ही आइडियोलॉजी है जो बीजेपी को मुकाबला कर सके बीजेपी का, और किसी के पास नहीं है, अपोजिशन के पास नहीं है, खासकर क्षेत्रीय दलों के पास तो बिल्कुल नहीं है। सिर्फ और सिर्फ कांग्रेस ही भारतीय जनता पार्टी को चुनौती देकर, मुकाबला देकर शिकस्त दे सकती है। यह दावा बार-बार पदयात्रा के दौरान कांग्रेस के कुछ नेता करते रहे और जाहिर है वो राहुल गांधी के बहुत करीबी हैं, आप एडवाइजर भी कह सकते हैं। क्या आप समझते हैं कि क्षेत्रीय दलों के नेताओं को जो यूपीए में भी हैं और यूपीए से बाहर भी हैं, लेकिन बीजेपी की आज मुखालफत कर रहे हैं, उसके विरोध में हैं, क्या उनको यह बुरा नहीं लगा होगा कि आप उनको विचारधारा विहीन बता रहे हैं? क्यों? क्योंकि क्षेत्रीय दलों ने इस देश की राजनीति में चमत्कार किए हैं, यह हमें नहीं बोलना चाहिए। तो उनको अगर आप विचारधाराहीन बता रहे हैं और सिर्फ अपनी विचारधारा पर आपको गौरव है, गर्व है, तो एक, एक कॉम्प्लेक्स तो पैदा होता है, एक जटिलता तो पैदा होती है दोनों के रिश्तों में। और दूसरी बात कि कब कौन उनका एडवाइजर, उनका कौन कब नेता क्या बोल देगा, जो पार्टी लाइन से और पार्टी की जो सामूहिक सोच है उससे बिल्कुल अलग होगा। अब आपने देखा एक नेता ने, बड़े वरिष्ठ नेता ने बेहद गैर जरूरी ढंग से, मैं ये नहीं कहता हूं कि सच क्या है और झूठ क्या है, लेकिन हर बात को बोलने का राजनीति में, और वो भी भारत की राजनीति में, एक वक्त होता है, समय होता है। समय से उल्टा जाकर आप कोई बात कहते हैं तो समय स्वयं आप पर तमाचा लगा देता है। अब आप अचानक सर्जिकल स्ट्राइक पर किसी ने बात कर दी, केवल पुलवामा तक बात आती तो बात समझ में आती, क्योंकि वो बहुत ही आ, आ, बड़ा इशू है और बीच-बीच में आम लोग भी उठाते रहते हैं, लेकिन सर्जिकल स्ट्राइक पर बात करने का कोई औचित्य नहीं था, लेकिन कर दिया गया। राहुल गांधी पशुपंज में बहुत बुरी तरह पशुपेश में फंस गए, उनको सफाई देनी पड़ी और पार्टी की राय बतानी पड़ी और कहना पड़ा कि किसी एक नेता की आ, का वो बयान है, राय पार्टी का नहीं है। तो ये जो समस्याएं हैं कि अपने एडवाइजर्स पर वो कितने निर्भर हैं और कितना उनका स्वयं का इनिशिएटिव है। मैं समझता हूं कि कार्टून से हमने बात कर की शुरू की थी और कार्टून से ही खत्म कर रहे हैं कि डेक्कन क्रॉनिकल के जिस कार्टूनिस्ट ने वो कार्टून बनाया है, मुझे लगता है कि अगर राहुल गांधी को ये, अगर उनकी सामूहिक समझ है पार्टी की, उनकी पार्टी की, कि एक यूनाइटेड फ्रंट या एक साझा समझदारी से बना हुआ एक बड़ा मंच खड़ा किए बगैर आप बीजेपी को, नरेंद्र मोदी जी की सरकार को और उनके ताकतवर गठबंधन को आप खत्म नहीं कर सकते, आप उसका मुकाबला नहीं कर सकते, उसको शिकस्त नहीं दे सकते। तो राहुल गांधी को यह सोचना चाहिए कि इसके लिए क्या करना होगा और उनके सलाहकारों ने जो रायता फैलाया है उससे कैसे मुक्ति मिलेगी और कैसे वो स्वयं सूझबूझ से आगे आकर अपने सीरियस और अनुभवी पॉलिटिशियन जो उनके हैं, खड़गे साहब हैं और तमाम लोग हैं, उनके साथ बैठकर मिलकर स्ट्रेटजी चॉक आउट करें ताकि लगे कि उनके इनिशिएटिव में दम है, रचनात्मकता है और सिर्फ कुछ कहे हुए लोगों के आधार पर यह बात नहीं की जा रही है। तो आज इतना ही। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।